ये भगवान सबका बाप भी है, सबके बाप के बाप के बाप के बाप के अंतिम बाप ब्रह्मा का भी बाप है ये भी ठीक है। लेकिन ये नंद नंदन भी है, वसुदेव नंदन भी है, दशरथ नंदन भी है, ये भी ठीक है। सबका बाप है लेकिन बेटा भी है, ये विरोधाभास। और अब तीसरी बात सुनो, भगवान कालात्मा है। कालात्मा भयादस्याग्निस्तपति भयात् तपति सूर्यः भयादिन्द्रश्च वायुश्च मृत्युर्धावति पंचमः। कठोपनिषद दूसरे अध्याय की तीसरी वल्ली का तीसरा मंत्र। यानी उनके भय से भय भी भयभीत होता है, साक्षात डर भी डरता है, यमराज भी थर थर कांपता है उनके भय से। महाकाल के भी बाप हैं वो, महाकाल भी थर थर कांपता है उनसे। मृत्युर्यस्योपसेचनम, वेद कहता है मृत्यु तो उनका नाश्ता है, कलेवा है, ऐसे कालात्मा है भगवान। लेकिन अब सुनिए विरोधाभास, भगवान डरपोक भी है। ऐसा कालात्मा भगवान डरता है, डरता है। अरे ऐसा कालात्मा भगवान भला किससे डरेगा? अरे मैं सच कह रही हूं, भगवान डरता है, डरता है। कोई एग्जाम्पल बताइए। देखो, एक मामूली सा राक्षस जरासंध, उसने आक्रमण किया मथुरा पे, तो उसके डर से मथुरा ही छोड़ के भाग गए। और ऐसे भागे ऐसे भागे सरपट कि पीछे मुड़ के नहीं देखा कि अगर रुक गया हो जरासंध तो फिर थोड़ी हम भी सांस ले ले। नहीं नहीं, पीछे मुड़ के देखेंगे तो स्पीड कम हो जाएगी, इसलिए पीछे मुड़ के ही नहीं देखा, भागते गए भागते गए और सीधे जाकर के द्वारिका में सांस ली, समुद्र के बीच में टापू बनाया आपने। ऐसे डरपोक भगवान, इसीलिए वहां भक्तों ने उनका नाम रख दिया डरपोक। आप लोगों ने नाम सुना होगा ना भगवान का, रणछोर, श्री कृष्ण का नाम। तो ये रणछोर नाम जो है ये क्यों पड़ा? ये इसी घटना के बाद पड़ा। यानी ये पराकाष्ठा का डरपोकपना जब देखा भगवान का कि एक मामूली से राक्षस के भय से ऐसे भागे कि सीधे जाके द्वारिका में सांस ली, लड़ाई के मैदान को छोड़कर भागे। लोगों ने कहा भाई आपके राजा कौन है? भाई हमारे राजा श्री कृष्ण हैं, द्वारिकाधीश हैं। अच्छा तो कुछ उनके बारे में बताइए, उनके अंदर क्या क्या खास बात है? तो उन्होंने कहा हमारे राजा रणछोर, ये तारीफ कर रहे हैं।
हमारे राजा जो है वो रणछोर हैं, यानी महाडरपोक हैं, लड़ाई के मैदान को छोड़कर भागने वाले, यानी महाकायर ऐसे हैं। अरे भाई, किसी के घर में कोई गलती किसी से हो जाती है, होती रहती है, कभी माँ से गलती हो गई, बाप से हो गई, बेटे से हो गई, तो लोग क्या कहते हैं, ये देखो जो हो गया सो हो गया, अब घर की बात पड़ोसी तक भी नहीं जानी चाहिए, समझ में आया? हाँ, इसको किसी से कहना मत। और यहाँ तो ढोल बजा बजा के उसका कीर्तन हो रहा है। आप द्वारिका में कभी गए हो तो 5000 वर्ष हो गए इस बात को, और वहां के भक्त लोग <clears throat> इसी नाम का कीर्तन सबसे अधिक पसंद करते हैं। तारे साथे जोड़ी छे में जीवन नी डोर, राजा रण छोर रस भी नारण छोर, राजा रण छोर रस भी नारण छोर। जिस कीर्तन में रणछोर नाम ना आए, मुंह बना देते हैं वहां के भक्त लोग। कोई अगर वृंदावन का आ जाए और वहां कीर्तन कराने लगे कृष्ण गोविंद गोविंद गोपाला, तो वहां के भक्त लोग यूं करके देखते हैं, क्या कीर्तन कराने लगा, क्यों, इसमें क्या बुराई है, इसमें रणछोर नाम तो आया ही नहीं। रणछोर नाम आना चाहिए ना भाई, हमारे राजा तो रणछोर हैं। यानी इतना प्रिय है वहां के भक्तों को ये नाम, और अपना बहुत से भक्त तो आंसू बहाते हैं बाकायदा ये रणछोर नाम का कीर्तन करके। तो देखो ये ठाकुर जी भगवान कालात्मा है। इन्हीं श्री कृष्ण के लिए अर्जुन ने कहा था गीता में, दंष्ट्रा करालानि च ते मुखानि दृष्ट्वैव कालानल सन्निभानि, दिशो न जाने न लभे च शर्म प्रसीद देवेश जगन्निवास। यानी अनंत मुख हैं, एक एक मुख से अनंत कोटि सूर्य के समान ज्वालाएं निकल रही हैं। वो कालात्मा श्री कृष्ण, और देखो कैसे डरपोक। आप कहेंगे भाई वो ऐसा है कि भगवान राम की बात करिए, कोई राम भगवान का उपासक होगा तो कहेगा आपके श्री कृष्ण डरपोक होंगे, हमारे राम की बात करिए वो तो डरपोक नहीं थे। अरे वो क्यों पोल खुलवाते हो बिना बात, वो तो ऐसे डरपोक थे जैसे डरपोक आप लोग भी नहीं हो सकते, चैलेंज के साथ। भगवान राम, हाँ, और ऐसे डरपोक जैसे हम भी नहीं हैं, हाँ बिल्कुल चैलेंज करती हैं आप, हाँ।
लेकिन जी अब आपको इसको सिद्ध करना पड़ेगा। हमारे भगवान राम को आपने ऐसा डरपोक कहा है, बिल्कुल सिद्ध करेंगे, करिए, चलिए। देखो भगवान राम कह रहे हैं, स्वयं इनके अपने मुख से हम एडमिट करवा लेते हैं, उससे बड़ा तो कोई प्रमाण नहीं होगा। अरे दूसरा कोई कहे तो आप कह सकते हैं ऐसे ही बोल दिया होगा, लेकिन वो स्वयं अपने बारे में कोई बता रहा है तब तो उससे बड़ा कोई प्रमाण नहीं होगा। हाँ जी, तो क्या बता रही हैं आप, क्या बताया राम ने? राम कह रहे हैं <clears throat> Lakshman जी से, घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डर पत मन मोरा। लक्ष्मण, हाँ भैया मुझे बहुत डर लग रहा है। डर लग रहा है? हाँ। क्यों भैया, क्या बात है, क्यों डर लग रहा है? देखो ना ये बादल गरज रहे हैं आकाश में, इसीलिए मुझे डर लग रहा है। बादल गरजने से डर लग रहा है कालात्मा भगवान को? अरे कितने बादल गरजते रहते हैं, आप लोग अपना अपना काम करते हैं, कोई साइकिल पे सब्जी लेने जा रहा है, बच्चे भी स्कूल जाते हैं, सब काम करते हैं, भला बादल के गरजने से कोई डरता है? और उसका कारण क्या बता रहे हैं वो भी सुन लो। प्रियाहीन डर पत मन मोरा। लक्ष्मण वो सीता नहीं है ना, इसीलिए डर लग रहा है। अगर सीता होती तो शायद मुझे डर ना लगता। सोचो, पराकाष्ठा हो गई ना, हद हो गई ना। अरे अगर कोई स्त्री ये कहे कि मेरा पति नहीं है इसीलिए मुझे डर लग रहा है, तब तो चलो फिर भी एक बार को बात समझ में आती है, लेकिन ये पतिदेव बोल रहे हैं कि मेरी श्रीमती नहीं है इसीलिए मुझे डर लग रहा है, और वो भी डर भी किससे? बादलों की गरज से। अब भला बताओ ऐसा डरपोक कोई हो सकता है? हाँ, घन घमंड नभ गरजत घोरा, प्रियाहीन डर पत मन मोरा। और यही राम जब सीरियस मामला आया तो सुग्रीव से कहते हैं, सुग्रीव तू डरता है? जब विभीषण आया भगवान की शरण में तो सुग्रीव भयभीत हो गया कि ये शत्रु पक्ष का है, भेद लेने आया है, इसीलिए खतरनाक स्थिति है, आप फौज को कह दीजिए तुरंत तैयार हो जाए। तो भगवान कहते हैं कि तू डरता है? हाँ महाराज, मेरा डर सही है, आपने तो कभी राज्य किया नहीं, आपको क्या पता पॉलिटिक्स क्या चीज होती है। मैं राजा रह चुका हूं, मैंने राज्य किया है, तो मैं जानता हूं ये शत्रु का भाई है, इसको मुंह लगाना ठीक नहीं है, जरूर हमारा भेद लेने आया है, सब चौपट हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। तो राम कहते हैं मुझ जैसा दोस्त पा करके तू डरता है?
आपके जैसा दोस्त, क्या खास बात है आपके अंदर? अरे हम लोगों ने मिलकर के समुद्र पर पुल बनाया, तब तो आप लंका में घुसे, वरना आप लंका में घुस ना पाते। आप क्या रूप आप दिखा रहे हैं? अरे वो तो मेरा एक्टिंग का रूप है बुद्धू। हाँ, मैं जानता है कौन हूं। पिशाचान दानवान यक्षान पृथिव्याम चैव राक्षसान अंगुल्यग्रेण तान हन्या मिच्छन हरिगणेश्वर। वाल्मीकि रामायण। सुग्रीव, मैं वो हूं कि अगर मैं अपनी छोटी उंगली के नाखून के आगे के भाग को जरा सा यूं कर दूं तो अनंत कोटि ब्रह्मांडों में जितने राक्षस हैं वो तत्काल समाप्त हो जाएं। मैं वो राम हूं। ऐसे दोस्त को पा करके तू डरता है, लेकिन ऐसे कालात्मा भगवान। और देखो विरोधाभास कि लक्ष्मण से कह रहे हैं कि घन घमंड नभ गरजत घोरा, तो प्रियाहीन डरपत मन मोरा। मुझे डर लग रहा है। ये विरोधाभास। और एक विरोधाभास और है छोटा सा, वो भी सुन लीजिए। आत्मन रतेह खिद्यति धीर विदामिह। भगवान आत्मा राम है। आत्मा राम किसे कहते हैं? यत्र ही द्वैतमिव भवति तदितर इतरम जिघ्रति तदितर इतरम पश्यति तदितर इतरम शृणोति तदितर इतरमभिवदति तदितर इतरम मनुते तदितर इतरम विजानाति यत्र वा अस्य सर्वमात्मैवा भूत तत्केन कम जिघ्रेत तत्केन कम शृणुयात् तत्केन कम पश्येत तत्केन कम मन्वीत तत्केन कम विजानीयात् येनेदं सर्वं विजानाति तम केन विजानीयात् विज्ञाता रमरे केन विजानीयादिति। वेद कहता है आत्मा राम उसको कहते हैं जो अपने सिवाय न कुछ देख सके, न सुन सके, न सूंघ सके, न रस ले सके, न स्पर्श कर सके, न सोच सके, न जान सके, सदा अपने आप में ही रमण करने वाला, जिसको बाहर से किसी से कुछ नहीं चाहिए, उसको आत्मा राम कहते हैं। तो ये भगवान आत्मा राम है। लेकिन अब सुनो विरोधी बात, आत्मा रामोप्यरीरमत। भागवत 10वें स्कंद के 29वें अध्याय का 42वां श्लोक। आत्मा राम भगवान ने रमण किया, रास किया गोपियों के साथ, महारास किया।
तो आगे लिखते हैं वेदव्यास कि खिद्यति धीर विदामिह, भगवान के इन विरोधाभासों को देख करके बड़े बड़े बुद्धिमान सरस्वती बृहस्पति की बुद्धि भी शून्य हो जाती है, कुंठित हो जाती है, उन्हें भी कुछ समझ में नहीं आता। तो जब सरस्वती बृहस्पति की बुद्धि कुंठित हो जाती है तो फिर नर पामर करके तकिवाता, साधारण मनुष्य हम लोग, और हम ये अहंकार करें कि हम भगवान को जान सकते हैं, कैसे जानेंगे? तो भगवान को कोई नहीं जान सकता, क्योंकि भगवान इंद्रिय मन बुद्धि का प्रेरक है, इंद्रिय मन बुद्धि प्रेर्य है, भगवान धारक है, इंद्रिय मन बुद्धि धार्यमान है, भगवान प्रकाशक है, इंद्रिय मन बुद्धि प्रकाश्य है, भगवान ज्ञाता है, इंद्रिय मन बुद्धि ज्ञेय है, भगवान दिव्य है, इंद्रिय मन बुद्धि प्राकृत है, भगवान सर्वज्ञ है, जीव अल्पज्ञ है, और इसके अतिरिक्त भगवान अनंत विरोधी धर्मों का अधिष्ठान भी है। इसीलिए भी महानतम बुद्धिमानों की बुद्धि से भी अज्ञेय है, महानतम बुद्धिमानों के मन से भी अचिंत्य है, महानतम बुद्धिमानों की इंद्रियों से भी अव्यवहार्य है। अर्थात भगवान को कोई नहीं जान सकता। ये अच्छी तरह से सिद्ध हो गया। अब आप लोगों के मस्तिष्क में ये बात बैठ गई होगी इतना लंबा चौड़ा विवेचन सुनने के पश्चात कि भगवान को हम क्यों नहीं जान सकते। और जब भगवान को हम जान नहीं सकते तो ध्यान दीजिए, वो बात सिद्ध हो गई जो मैंने कई दिन पहले आपके समक्ष रखी थी। विश्व का प्रत्येक जीव नास्तिक है, क्योंकि आस्तिक माने क्या? अस्तित्येवं दृढ़ा मतिर्यस्य स आस्तिकः, जिसका भगवान में दृढ़ विश्वास हो, नित्य निरंतर सर्वत्र सर्वदा। और ये विश्वास कब होगा? जाने बिनु न होई परतीति। ये जानने से होगा। जब भगवान को हम जानेंगे तब भगवान में विश्वास होगा और तब हम आस्तिक कहलाएंगे। और यहाँ हम भगवान को जान ही नहीं सकते। इस बात को वेद ने केवल कहा ही नहीं, इसको अच्छी तरह से गहराई से सिद्ध भी कर दिया वेदों शास्त्रों ने। तो जब हम भगवान को जानते ही नहीं है तो इसका मतलब हम नास्तिक हैं, ये सिद्ध हो गया। और चूंकि हम करोड़ों कल्प प्रयत्न करके भी भगवान को नहीं जान सकते, क्योंकि करोड़ों कल्प तक भी अगर आप कोशिश करेंगे भगवान को जानने की तो भगवान आपकी बुद्धि के अंडर में तो हो नहीं जाएगा। भगवान की तो जो परिभाषा है उसी के अनुरूप रहेगा भगवान।
तो सदा आपकी बुद्धि से परे रहेगा भगवान। तो जब सदा बुद्धि से परे रहेगा, महानतम बुद्धिमानों की बुद्धि से भी वो परे है, तो फिर बुद्धि से बड़ी तो कोई आपके पास चीज है नहीं जिससे आप भगवान को जान लेंगे। अरे अंतिम हथियार बुद्धि तो है हम लोगों के पास। अब बुद्धि से भगवान सर्वथा परे था, है और रहेगा। तो इसका मतलब करोड़ों कल्प प्रयत्न करके भी कोई भगवान को नहीं जान सकता। इसीलिए करोड़ों कल्प प्रयत्न करके भी कोई आस्तिक नहीं बन सकता। ये सिद्ध हो गया वाक्य। लेकिन आप लोग घबराए नहीं, मैंने पहले भी इशारा किया था और फिर कह रही हूं, आस्तिक बनना बहुत सरल है। गधा भी भगवान को जान सकता है, इतना सरल है भगवान को जानना। हाँ, लेकिन कैसे, ये सब समझना पड़ेगा वेदों शास्त्रों के अनुसार, वो आज नहीं कल। बोलिए वृंदावन बिहारी लाल की, श्रीमद् सद्गुरु सरकार की।